हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। अक़साम nasr में ये हमारा 6.3 वीडियो है जिसमें हम nasr के कुछ और अक़साम देखेंगे। इसके पहले मैं आपको बता दूं कि हमने जब हमारे 10,000 व्यू सब्सक्राइबर कंप्लीट हुए थे उस वक्त मैंने एक वीडियो बनाया हूँ जिसमें आपको थंबनेल में नज़र आएगा 10,000। तो उसमें पीडीएफ बुक्स मैंने बताया हूँ जो आप मौलाना आज़ाद की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं और कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ही बढ़िया बुक्स है, ख़ास तौर से उर्दू के। उसमें आपको टीचिंग मेथड्स और टीचिंग कैसे की जाती है और उर्दू कैसे पढ़ाई जाता है, तो टोटल उसमें सारे बुक्स बताए गए हैं। तो आप फ़ौरन उसको जाकर डाउनलोड करें और उसे एग्ज़ाम में इस्तेमाल करें। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का ये हम थ्री सिक्स पॉइंट थ्री उर्दू अदब। ये हम देख चुके हैं। तो हम इसमें देख रहे हैं nasr. तो nasr का हमारा 6.3 चल रहा है। सबसे पहले हम देखेंगे आज इसमें Maktub Nigari. Maktub Nigari ये nasr का एक पार्ट है, उसका एक हिस्सा है। Maktub Nigari एक शाइस्ता फ़न है जिसमें मकतूब निगार अपने ख़त में ज़ाती और शख्सी गम व खुशी के वाक़यात को अपने मखसूस लबो लहजे में बयान करता है। Maktub Nigari के अंदर लिखने वाला अपने ख़यालात को खुशी व गम के अंदर और उसका जो अंदाज़ होता है वो एक एकदम मखसूस होता है, तो इसमें ये उसको लिखता है। इनमें तंज़ मिज़ा भी होता है, यानी इसमें तंज़ मिज़ा भी शामिल होता है, किसी की को छेड़ना या तंग करना। मसाइब व आलम का ज़िक्र भी मुबारकबाद दी जाती है, तारीफ़ की जाती है, गो के ज़िंदगी के हर पहलू पर बात होती है। ख़ुतूत उमूमन ज़ाती गरज़ से लिखे जाते हैं और कुछ ख़ुतूत अदबी नौइयत के भी होते हैं। अच्छा ख़त वो है जिसमें मकतूब अलैह से रूबरू मुखातबत का अंदाज़ा पाया जाए, यानी सबसे अच्छा ख़त उसको हम कहेंगे जिसके अंदर उसको पढ़ने से समझ में आए कि सामने वाला किससे मुखातिब है और हमारे जहन में हर वक्त ये बात रहे। तो गालिब ने इसकी तरह डाली। मौलाना आज़ाद, सर सैयद, शिबली, इकबाल, अमीर मीनाई वगैरह ख़ुतूत Maktub Nigari की आला मिसालें है। ये जितने हमने नाम पढ़े हैं अभी, ये सब ख़ुतूत निगारी के अंदर महारत रखते थे और हम इनके अक्सर सिलेबस में भी है गालिब के ख़ुतूत वगैरह, ये सब हम पढ़ते हैं। तो ये हमारा है सेवन नंबर का। इसके बाद आठवें नंबर का देखते हैं हम।
Sawane Nigari किसी अहम और मुमताज़ शख्सियत के हालात ज़िंदगी, ख़िदमात, कारनामे यानी पैदाइश से लेकर मौत तक के हालात को सिलसिलेवार कलमबंद करना Sawane Nigari कहलाता है। यानी हम देखते हैं कि बड़ी बड़ी शख्सियात के ताल्लुक से किताबें लिखी होती है, उनके Sawane उम्री को बयान किया जाता है, पैदाइश से लेकर तो मौत तक के उनके क्या क्या काम उन्होंने किए वो सब उसमें बयान किए जाते हैं। जब कोई शख्स अपने हालात ज़िंदगी ख़ुद तहरीर करे तो उसे ख़ुद नोश्त Sawane हयात कहते हैं। यानी जब कोई शख्स अपनी Sawane उम्री ख़ुद ही लिखे तो उसे ख़ुद नोश्त Sawane हयात कहते हैं। अल्ताफ़ हुसैन हाली की यादगार गालिब, हयात जावेद और हयात सादी, शिबली नोमानी की अल फ़ारूक और अल मामून, ग़ुलाम रसूल महर की गालिब मशहूर सवाने है। तो ये जो चार पांच Sawane उम्री जो लिखते थे उनके नाम यहाँ पर आए हैं। ये बहुत ही अच्छे अंदाज़ में इन्होंने लिखे हैं। ये इसमें जो शुब शिबली नोमानी की जो अल फ़ारूक है ये बहुत ही मशहूर है। उसके बाद यादगार गालिब और हयात जावेद अल्ताफ़ हुसैन की ये बहुत मशहूर है। तो इनमें जो भी नाम लिए जा रहे हैं वो मशहूर किताबों का ही है। तो ये Sawane उम्री जो है तो इसमें ये मशहूर है। तो ये था हमारा जो आठवां पार्ट। उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा। और मैंने आपको इसके पहले भी बताया हूँ कि आप इसके पहले जो मैंने वीडियो बनाया हूँ टेन थाउजेंड कंप्लीट के ऊपर, उसके थंबनेल के ऊपर टेन थाउजेंड लिखा हुआ है, आप उसको जाके चेक कीजिए। उसमें आपको अच्छी अच्छी बुक्स कैसे आप डाउनलोड करेंगे फ्री में, जो आपको कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए, बीएड के लिए और डीएड के लिए बहुत ही मुफीद है। उसमें साइकोलॉजी और उर्दू टीचिंग्स के ताल्लुक से और साइंस के बुक्स भी है और सोशल स्टडीज़ की भी बुक आपको वहाँ पर सारी अवेलेबल फ्री में पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएंगी। तो आ, मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, मुझे कमेंट्स दीजिए और दुआ में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम।